Hey guys, welcome back to the channel super idea. Super ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है और आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ की कावड़ यात्रा जल्द ही शुरू होने वाली है। तो कावड़ यात्रा को शुरू करने के संकेत मिल चुके हैं। क्या है पूरा मामला इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। इससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले। हरिद्वार में प्रतिबंध की गई कावड़ यात्रा अब नए सिरे से पुनर्विचार किया जाएगा। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और सीएम पुष्कर धामी के बीच हुई बात के बाद सरकार ने यू टर्न ले लिया है और पुनर्विचार करने का फैसला किया है। मंगलवार पूर्वाह्न पुलिस मुख्यालय में डीजीपी अशोक कुमार की अध्यक्षता में कावड़ यात्रा को लेकर 7 राज्यों के पुलिस अफसरों की बैठक हुई, जिसमें यूपी व हिमाचल प्रदेश के अफसरों ने प्रत्यक्ष जबकि अन्य राज्यों के अफसरों ने ऑनलाइन के जरिए बैठक में फैसला लिया। सरकार ने कोरोना संक्रमण के मद्देनजर 30 जून को कावड़ यात्रा स्थगित करने के आदेश दिए थे। बैठक में इस आदेश को कड़ाई से लागू करने और संबंधित राज्यों में अपेक्षा की गई कि वे कावड़ यात्रा हतोत्साहित करने के लिए प्रचार प्रसार करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ का कहना है कि हमने टीकाकरण का प्रोसेस पूरा कर लिया है और गांव में भी अलग अलग तरीके से टीकाकरण की प्रक्रिया को पहुंचाया जा रहा है। तो हमारे पास अभी पूरा टाइम है कि टीकाकरण का काम पूरा किया जा सके, कम से कम हर किसी को एक वैक्सीनेशन डोज दी जा सके। तो बैठक में यूपी, दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, चंडीगढ़ व इंटेलिजेंस ब्यूरो के अफसरों ने हिस्सा लिया। पहले बैठक में तय हुआ कि सरकार के आदेश के क्रम में कोई भी राज्य कांवड़ियों को हरिद्वार न आने दे। इसके लिए हरिद्वार पर नो एंट्री भी की गई। इसके लिए उत्तराखंड के सीमावर्ती क्षेत्रों में सुरक्षा बल भी तैनात करने का निर्णय लिया गया। लेकिन सूत्रों ने बताया कि दोपहर बाद यूपी के सीएम योगी की मुख्यमंत्री धामी से बात हुई। इसके बाद यात्रा पर पुनर्विचार की बात कही गई है। डीजीपी अशोक कुमार ने बताया कि अभी पूर्व आदेश के क्रम में तैयारियां की गई हैं और संबंधित राज्यों के अफसरों का व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया गया है ताकि सभी में समन्वय बना रहे। बैठक का संचालन आईजी इंटेलिजेंस संजय गुंजाल ने किया। तो 23 जुलाई से थी कावड़ यात्रा। हरिद्वार में इस बार कावड़ यात्रा 23 जुलाई से 6 अगस्त तक होनी थी। पिछले वर्ष भी कोरोना संक्रमण के चलते यात्रा प्रतिबंध की गई थी, लेकिन इस दौरान छुटपुट संख्या में कांवड़िया आते रहे। वहीं पुलिस रिकॉर्ड के अनुसार वर्ष 2019 में 3 करोड़ लोग कांवड़ लेने पहुंचे थे। तो अभी भी इस साल 25 जुलाई से कावड़ यात्रा शुरू करने की बात की जा रही है। चैलेंज क्या है यहाँ पर, क्योंकि ट्रेन से आने वाले यात्रियों को आप कैसे रोकेंगे? कावड़ यात्रा पुलिस के लिए चुनौती बन सकती है कि राज्य में बाहर से ट्रेनें और बसों का संचालन नियमित रूप से है। ऐसे में यदि कावड़िए अपने निजी वाहनों के बजाय ट्रेन और बस से आते हैं तो पुलिस उन्हें कैसे रोक पाएगी?
और यूपी में अभी कोई भी फिलहाल प्रतिबंध नहीं है। हालांकि यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने कुछ दिनों पहले ट्वीट भी किया था कि 25 तारीख से कावड़ यात्रा शुरू होने वाली है। तो यूपी में अभी तक प्रस्तावित कावड़ यात्रा को लेकर कोई भी रोक नहीं है। सबसे ज्यादा कावड़िए यूपी के रास्ते ही हरिद्वार आते हैं। यहाँ तक कि यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अभी तक सार्वजनिक कहते आए हैं कि कावड़ यात्रा पर कोई प्रतिबंध नहीं है। सूत्रों ने बताया कि बैठक में यूपी के पुलिस अफसरों ने यह बात भी कही है। तो ये थी दोस्तों कावड़ यात्रा पे अपडेट। जैसे ही इस फैसले पर मोहर लग जाएगी कि कावड़ यात्रा 25 जुलाई से शुरू होगी, वो अपडेट भी आप लोगों को पता चल जाएगी। तो अगर अभी तक भी आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक thank you so much, bye bye, take care.